हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, सच्चा ज्ञान। आप अपने पाठ को रटते हैं या समझकर याद करते हैं बच्चों? जरा एक बार जरूर सोचिएगा। पाठ परिचय है, प्रस्तुत पौराणिक कथा में बताया गया है कि किसी नियम को रट लेना मात्र ज्ञान नहीं है, अपितु उसे जीवन में अपनाकर व्यवहारिक रूप से उस पर अमल करना ही सच्चा ज्ञान है। तो बच्चों, इस कहानी में बताया गया है कि रटना अच्छी बात नहीं है। आइए पढ़ते हैं। बहुत समय पहले की बात है, गुरु द्रोणाचार्य के आश्रम में कौरव और पांडव समान रूप से शिक्षा ग्रहण करते थे। कौरव और पांडव आयु में छोटे ही थे। वे आश्रम के नियमों का पालन करने में कोई चूक नहीं करते थे। एक बार गुरु द्रोणाचार्य जी वृक्ष की शीतल छाया में बैठे थे, यानी वह पेड़ की छाया में एक बार बैठे थे। कौरव, पांडव तथा अन्य शिष्य बैठे हुए गुरुजी की बात बहुत ध्यान से सुन रहे थे। द्रोणाचार्य जी उन्हें नीति और धर्म का पाठ पढ़ा रहे थे। उन्होंने सबको तीन वाक्य याद करने के लिए कहा, सदा सत्य बोलो, धर्म का पालन करो, क्रोध मत करो। क्रोध यानी गुस्सा मत करो। गुरु द्रोण ने अगले दिन सभी कुमारों से वे वाक्य सुनाने के लिए कहा। सभी कुमारों ने वे तीनों वाक्य ज्यों के त्यों सुना दिए। जब युधिष्ठिर की बारी आई तो वे विनम्रता पूर्वक हाथ जोड़कर गुरुजी से बोले, क्षमा करें गुरुदेव, मुझे तो अभी केवल दो वाक्य ही याद हैं। क्या मतलब? द्रोणाचार्य जी बौखलाए। फिर कुछ शांत होकर बोले, अच्छा कल याद कर आना। अगला दिन आया। द्रोणाचार्य ने फिर से वे वाक्य सुनने शुरू किए। सबने सुना दिए। युधिष्ठिर की बारी आई। वे सिर झुकाकर खड़े हो गए और बोले, क्षमा करें गुरुदेव, मुझे आज भी दो ही वाक्य याद हुए हैं। द्रोणाचार्य क्रोध से आग बबूला हो गए और बोले, तुम ज्येष्ठ कुमार होकर भी इतने बुद्धिहीन हो। यानी कि द्रोण ने बोला कि तुम सबसे बड़े भाई हो, फिर भी तुम में बुद्धि नहीं है क्या? इतने समय में तीन वाक्य याद नहीं कर सके। यह कहकर उन्होंने युधिष्ठिर को छड़ी से पीटना शुरू कर दिया। परंतु यह क्या, बालक युधिष्ठिर के चेहरे पर मलिनता का कोई चिन्ह नहीं था। वे ऐसे मुस्कुरा रहे थे जैसे कुछ हुआ ही ना हो।
उन्हें इस प्रकार मुस्कुराते देख द्रोणाचार्य का हाथ रुक गया। उन्हें कुछ आश्चर्य हुआ। उन्होंने युधिष्ठिर से पूछा, कौन से दो वाक्य याद हो गए? युधिष्ठिर बोले, गुरुजी, लगता है कि अब तीनों वाक्य याद हो गए। पहले दो वाक्य ही याद थे, सदा सत्य बोलो, धर्म का आचरण करो। जिस समय आप मुझे पीट रहे थे, तब मैं अपने मन को समझा रहा था कि क्रोध नहीं करना चाहिए और मुझे बिल्कुल भी क्रोध नहीं आया। अब मुझे विश्वास हो गया है कि मैंने क्रोध को जीत लिया है। युधिष्ठिर के ये वाक्य सुनकर गुरु द्रोणाचार्य की आँखों में आँसू आ गए। उन्होंने छड़ी एक और फेंक दी और युधिष्ठिर को गले से लगा लिया। गुरु द्रोणाचार्य जी बोले, युधिष्ठिर, तुम मेरे सबसे प्रिय शिष्य हो। तुमने मेरी आँखें खोल दी। तो देखा बच्चों, युधिष्ठिर जो पांडव थे, पाँच पांडवों में सबसे बड़े भाई थे, वह धर्म का सबसे ज़्यादा पालन करते थे। द्रोणाचार्य जी ने जो कुछ भी समझाया, उन्होंने उसे बहुत अच्छे तरीके से समझा। तो बच्चों, हमें इससे यही सीख मिलती है कि हमें नियमों का पालन अच्छे तरीके से करना चाहिए और अपने गुरु जी की बातें सुननी चाहिए। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।